अब हम क्वेश्चन नंबर करते हैं टेन पॉइंट सिक्स। अब हम क्वेश्चन करेंगे टेन पॉइंट सिक्स intext का अनसोल्ड। तो इसमें आपको क्वेश्चन में गिवन है arrange each set of compound in order of increasing boiling point. आपको इंक्रीजिंग ऑर्डर में बॉइलिंग पॉइंट के अकॉर्डिंग अरेंज करना है। तो यहाँ पर जो सबसे फर्स्ट है आपको गिवन है ब्रोमोमिथेन, ब्रोमोफॉर्म, क्लोरोमिथेन, डाइब्रोमोमिथेन। तो इसका जो ऑर्डर बनाएंगे तो पहले इनका स्ट्रक्चर बना लेते हैं। ब्रोमोमिथेन का आपको पता है क्या बनेगा, C H three B R. Bromoform का बनेगा C H B R three और क्लोरोमिथेन का बनेगा C H three C L और डाइब्रोमोमिथेन का बनेगा C H two B R two. अब आपने फिजिकल प्रॉपर्टी को स्टडी तो किया ही होगा, तो मैं इसको इस ऑर्डर में अरेंज करूं इंक्रीजिंग, ज़्यादा से सॉरी कम से ज़्यादा की तरफ। तो सबसे ज़्यादा होगा बॉइलिंग पॉइंट इस वाले का, ब्रोमोफॉर्म का, बताऊंगा रीजन भी। सेकंड नंबर पे होगा डाइब्रोमोमिथेन का, तीसरे नंबर पे होगा ब्रोमोमिथेन का और फोर्थ नंबर पे होता है हमारे पास क्लोरोमिथेन। अब आप कहोगे सर ऐसा क्यों? इसका रीजन होता है कि देखो यहाँ पर ब्रोमीन है, यहाँ पर तीन हेलोजन है और आपको पता है जब हेलोजन की संख्या बढ़ेगी तो वहाँ पर इंटरमोलिकुलर फोर्स या उसका साइज बढ़ेगा या मास बढ़ेगा तो उसका बॉइलिंग पॉइंट भी क्या होता है, इंक्रीज होता है। इसमें तीन है, इसमें दो है, तो तीन वाला दो से ज़्यादा होगा, फिर दो नंबर पी आ जाएगा क्योंकि यहाँ पर एक है और यहाँ पर दो है तो दो नंबर पी आ जाएगा, तीन नंबर पी आ गया और लास्ट में आ गया क्लोरो। आप कहोगे सर इनमें भी एक हेलोजन है, इसमें भी एक हेलोजन, बट आपको बताया गया था जब हेलोजन का साइज बढ़ता है तो ब्रोमीन का साइज क्लोरीन के साइज से ज़्यादा होता है और साइज जैसे जैसे बढ़ेगा वहाँ पर intermolecular force of attraction increase होता है। तो हमारा ऑर्डर कैसे रहेगा, सबसे पहले ये होगा एक नंबर, फिर होगा हमारे पास दो नंबर, फिर होगा हमारे पास तीन नंबर और फिर लास्ट होता है हमारे पास चार। ऐसे ऑर्डर अरेंज करना है। आप सबसे पहले इसको यहाँ पर रखोगे, फिर दो नंबर को यहाँ पर रखोगे, फिर तीन नंबर को यहाँ पर रखोगे, फिर चार। तो ये हमारा करेक्ट ऑर्डर बनेगा लो से हाई की तरफ, लो से हाई की तरफ। फिर नेक्स्ट आता है इसका सेकंड पार्ट, इसमें भी दे रखा है। तो सबसे पहले हमारा एक ही काम होता है, वो क्या होता है, पहले इनका स्ट्रक्चर बनाते हैं, थोड़ा इजी हो जाता है सोल्व करना। तो ये कह रहा है वन क्लोरोप्रोपेन, प्रोप का मतलब तीन कार्बन, क्लोरो का मतलब सी एल, इनकी वैलेंसी पूरी कर देंगे, इनकी वैलेंसी पूरी कर देंगे। तो देखो ये स्ट्रेट चेन है। फिर आइसोप्रोपाइल क्लोराइड, प्रोप का मतलब तीन कार्बन और आइसो वर्ड का मतलब होता है सेकंड नंबर पे ग्रुप अटैच हो जाना, इसकी वैलेंसी भी पूरी कर देते हैं। फिर आता है वन क्लोरोब्यूटेन, ब्यूट का मतलब चार कार्बन होते हैं, इनकी भी वैलेंसी पूरी कर देते हैं। तो अब हमें इनको क्या करना है, अरेंज करना है। हमें इनको क्या करना है, अरेंज करना है। तो आपको दिखाई दे रहा होगा सबसे ज़्यादा कार्बन संख्या इसमें है, तो सबसे ज़्यादा इसका बॉइलिंग पॉइंट इसका होगा, क्योंकि कार्बन संख्या भी ज़्यादा है और दूसरा स्ट्रेट चेन है। तो आपको बताया गया है जैसे जैसे कार्बन की संख्या बढ़ती जाएगी तो वहाँ पर बॉइलिंग पॉइंट भी इंक्रीज होता है, क्योंकि वहाँ पर साइज ऑफ मॉलिक्यूल्स बढ़ेगा तो van der Waals force of attraction भी क्या होता है, इंक्रीज होता है। दूसरे नंबर पे इसको करोगे क्योंकि इसमें तीन कार्बन है, हैलोजन तो सभी में सेम है। फिर आपसे पूछा जाएगा भाई इस आ, इसमें भी तो तीन नंबर का तीन कार्बन और इसमें भी, फिर इसको पहला क्यों नंबर दिया गया? इसका रीजन ये हो गया बेटा, ये क्या होते हैं ब्रांच, और आपको बताया गया जहाँ पर ब्रांचिंग हो जाती है वहाँ पर मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाता है, डिक्रीज हो जाता है। तो आपका ऑर्डर ऐसा होगा फर्स्ट, सेकंड और थर्ड। तो आपका आंसर इसका ये रहेगा।